हाय गाइस, आप सबका स्वागत है आज की इस Video में। तो आज हम नया Cutwork neck design बनाएंगे, वो भी लेस के साथ। तो आप सबका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आज की इस Video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना नेक कट करेंगे। उसके लिए मैंने ये बुकरम ली है जिसे ऐसे मैंने डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इस पर अपने नेक की डायमेंशन ड्रॉ कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम नेक की चौड़ाई को मार्क करेंगे। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे साढ़े तीन इंच ले रही हूँ। साढ़े तीन इंच को हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। टोटल नेक की चौड़ाई हमारे पास सात इंच आ जाएगी। तो अब हम ऊपर से नेक की गहराई को ड्रॉ कर लेते हैं। तो नेक की गहराई मैं यहाँ पे तेरह इंच ले रही हूँ। तो तेरह इंच को भी हमने ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हम इसके अंदर ना अपना वी नेक ड्रॉ करेंगे। तो ये सीधा सीधा आएगा वी नेक और यहाँ से इसकी चौड़ाई जो है ना वो एक इंच आएगी टोटल। तो इसीलिए हमने यहाँ पे आधा इंच मार्क करना है। तो बस हमें यहाँ से सीधा सीधा वी नेक ड्रॉ कर लेना है। ऐसे ही हमने बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को भी ड्रॉ कर लेना है पौना पौना इंच। तो नेक की कटिंग कर लेते हैं अपनी मार्किंग के बिल्कुल साथ साथ। तो नेक हमारा ऐसे कट चुका है और ये कुर्ती पे रेडी होने के बाद कुछ ऐसे आ जाएगा। अब हम इसे एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। तो ऐसे हमने नेक को एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट भी कर लिया और इसे साइड से ऐसे फोल्ड भी कर लिया है। अब हम इसे अपनी कुर्ती पे रख के पलट लेते हैं। तो कुर्ती को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और नेक को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। सबसे पहले सेंटर में एक रफ स्टिच, उसके बाद बुकरम के किनारे किनारे सिलाई। तो सिलाई हमने ऐसे लगा ली है बुकरम के साथ साथ। अब हम बीच वाले फैब्रिक को कट कर लेते हैं सिलाई के साथ दो दो पैर का मार्जिन लेते हुए। तो बीच वाला फैब्रिक हमारा ऐसे कट हो चुका है। अब हम यहाँ पे और यहाँ पे एक एक कट लगा लेते हैं। तो कट्स हमने बस दो ही लगाने हैं इसमें। अब हम इस नेक को पलट लेते हैं अंदर की तरफ। तो नेक को पलट के और इसे प्रेस करके अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो नेक हमारा ऐसे तैयार हो चुका है। अब हमने इसके अंदर Cutwork वाला पैटर्न स्टिच करना है। तो चलिए वो कट कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने ये बुकरम के छोटे छोटे पीसेस कट किए हैं। ये पीस मैंने डेढ़ इंच चौड़ा लिया है, ये देखिए। और लंबाई में ना जितना हमारा नेक है उससे आपने एक इंच ज़्यादा लेना है। तेरह इंच हमारा नेक है, ये मैंने चौदह इंच का लिया है। दोनों पीस आपने बिल्कुल बराबर कट करके रखने हैं। अब हम इस पर अपने Cutwork का पैटर्न ड्रॉ कर लेते हैं। तो Cutwork मार्क करने के लिए मैं ये छोटी सी चूड़ी का यूज़ करूँगी। सबसे पहले ना हमने अपने बुकरम पे ना आधे इंच पे सीधा सीधा मार्क करना है। इस तरीके से नीचे की तरफ हमें आधा इंच लेना है और यहाँ पे मार्क कर लेना है। तो अपनी इस मार्किंग के ऊपर ना हमने चूड़ी को ऐसे रखना है और इसके अंदर अंदर मार्क करना है, बिल्कुल इसके बराबर बराबर।
ऐसे ही हमने साथ साथ करके चूड़ी को रखते जाना है और मार्क करते जाना है Cutwork. दोनों पैटर्न मैंने ऐसे ही ऊपर नीचे करके रखे हैं, दोनों Cutwork हमारे एक साथ ही कट जाएंगे और वो भी बिल्कुल बराबर बराबर। तो मार्किंग हमारी हो चुकी है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो दोनों साइड के Cutwork के पैटर्न हमारे ऐसे कट चुके हैं। अब हमने इसे सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेना है। तो ऐसे हमने Cutwork वाले पैटर्न को ना सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इसके जितना ही एक और फैब्रिक लिया है, बिल्कुल इसके जितना ही चौड़ा और इसके जितना ही लंबा। ये वाले फैब्रिक को हमने सीधा रखना है और Cutwork वाले फैब्रिक को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके और यहाँ पे ना बिल्कुल अपने Cutwork के किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। तो हमने अपने Cutwork के किनारे किनारे पे सिलाई ऐसे लगा ली है। अब हमने ऊपर से एक्स्ट्रा फैब्रिक को ट्रिम कर देना है अपनी Cutwork के साथ एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए इस तरीके से। तो ऊपर से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को ऐसे ट्रिम भी कर दिया है। अब हम इसमें एक एक छोटा छोटा कट लगा लेंगे। ये कट आपकी सिलाई तक लगे, लेकिन ये ध्यान में रहे सिलाई ना कटे। तो कट्स भी हमने इसमें लगा लिए हैं। अब हम एक एक करके सारे Cutwork को पलट लेते हैं। तो सारे Cutwork को पलट के ना हमने इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। दोनों Cutwork हमने एक साथ ही रेडी कर लेने हैं। तो ये देखिए गाइज, हमने Cutwork के पैटर्न ऐसे तैयार कर लिए हैं। इन्हें प्रेस भी कर लिया है और इसे साइड से ना ऐसे इंटरलॉक भी कर लिया है फिनिशिंग के लिए। अब हम इसे ना इस तरीके से अपने नेक के नीचे रखेंगे और यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो एक Cutwork का पैटर्न हमने यहाँ तक स्टिच कर लिया है। अब हमने दूसरे वाले Cutwork वाले पैटर्न को ना इसके नीचे इस तरीके से सेट करके रखना है। यहाँ से ना हमने एक Cutwork को ना ऐसे नीचे की तरफ दबा देना है और यहाँ से हमने ऐसे ही अपनी सिलाई को घुमा लेना है। तो ऐसे हमने Cutwork वाले पैटर्न को भी नेक के नीचे स्टिच कर लिया है। अब हमने इसी सिलाई के ऊपर अपनी जिग जैग वाली लेस को स्टिच कर देना है। लेस को हमने अपनी सिलाई के ऊपर इस तरीके से रखना है और यहाँ पे इसके सेंटर में सिलाई लगा लेनी है।
तो लेस भी हमारी ऐसे नेक पे स्टिच हो चुकी है। अब हमने ना नेक के नीचे पिंटक्स वाला पैटर्न स्टिच करना है। जितना भी आपको नेक डीप रखना है ना उतना छोड़ते हुए बाकी के नेक को ना हमने पिंटक्स वाले पैटर्न के साथ बंद कर देना है। तो उसके लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है, सेम कुर्ती वाला है। ये फैब्रिक मैंने साढ़े छः इंच चौड़ा लिया है और लंबाई में ये बीस इंच के करीब लिया है। तो पिंटक्स डालने के लिए हम फैब्रिक को ऐसे उल्टा करके रख लेते हैं। यहाँ से ना हमने इसे ऐसे एक इंच सीधा सीधा फोल्ड करना है और यहाँ पे एक पैर की पिंटक्स लगा लेनी है। तो एक पिंटक्स हमने ऐसे लगा ली है। अब हमने आधे इंच का गैप लेना है और फिर से एक पैर की पिंटक्स ऐसे ही लगा लेनी है। ऐसे ही हमें आधे आधे इंच के गैप पे ना पूरे फैब्रिक के ऊपर पिंटक्स लगा लेनी है। तो पिंटक्स डाल के ना हमने ये वाले पैटर्न को ऐसे तैयार कर लिया है और ऊपर से हमने इसे ऐसे फोल्ड ही रखा है। अब हम इस पैटर्न को ना अपने नेक के नीचे रखेंगे। पैटर्न को हम ऐसे रखेंगे नेक के नीचे और यहाँ पे अपनी लेस के ऊपर ही सिलाई लगा लेंगे। ऊपर से ना लगभग पाँच या साढ़े पाँच इंच हम इसे छोड़ देंगे और नीचे की तरफ पैटर्न को सेट करके रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो गाइस हमने पिंटक्स वाले पैटर्न को भी नेक के नीचे ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमने ना अपने Cutwork के बिल्कुल किनारे किनारे पे यहाँ पे एक एक स्टोन पेस्ट कर देना है फैब्रिक ग्लू के साथ। ये फैब्रिक ग्लू धोने से भी नहीं उतरती। तो सारे स्टोन पेस्ट करके मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो ऐसे हमने सारे स्टोन भी इस पे पेस्ट कर लिए हैं और ये सूख भी चुके हैं। कितना खूबसूरत हमारा ये neck design लग रहा है ना, ये एकदम पाकिस्तानी लुक का neck design है। तो आप ये जल्दी से अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें। तो अभी मैं आपको अपनी पूरी कुर्ती रेडी करके दिखाती हूँ। तो रेडी होने के बाद हमारा एक खूबसूरत neck design कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप सब भी एक बार ये वाला neck design अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें। I am sure आपको भी बहुत ही पसंद आएगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।